Hello guys, मेरे पास है Vivo V29E इसका design देखो यार कितना खुबसरत है पीछे से iPhone देखने में काफी प्यारा सा लगता है इसका design जैसे अच्छा है, इसमें अच्छा-च्छा features भी मिलता है आज इस वीडियो में इसका कुछ hidden features, इसको tips and tricks मैं आपके साथ share करूँगा इसमें floating windows का features मिलता है आप कोई भी application को floating windows में open कर सकते हो इसके लिए पहला आप को open कर लीजिए यह पर recent option में आना होगा आप का जो icon है, यह आपर tap करना है small windows दिखाए देगा, यहाँ पर tap करना है floating windows में एप open हो चुका है इस skin का size को आप यहाँ पर exist कर सकते हो आपके मर्जी से इसको अगर आप चाते हो तो यहाँ पर एप में convert करके full skin में काम कर सकते हो इस windows को disable करने के लिए यहाँ पर आपको आप on कर लिजिए, off skin style को आप यहाँ चूज कर सकते हो जब आपका phone lock होगा lock skin में all origin display सो होगा आप phone को lock या unlock करने के लिए पारबतम को استعمal करते हो लेकिन इसमें एक shortcut मिलता है जब आपको lock करना है तो आप display को पर double tap करिए phone lock हो जाएगा जब आपको unlock करना है display को पर double tap करिए phone का light तुरण wake up हो जाएगा इस option को on करने के लिए आपको आना होगा सिधा settings में scroll करके shortcut and accessibility में आना है smart musa ने smart skin on और off देखाए देगा और यह दुनों option को आप on कर लिजिए इसमें default internet speed meter मिलता है on करने के लिए आपको आना है सिधा settings में और यह पर display and brightness में आना है scroll करके status bar में आना है और यह पर so real time net or speed देखाए देगा इसको आपको on कर लिए आए app lock का features भी है आपको इपिक application के उपर lock लगा सकते हो आपको आना होगा सिधा settings में आपको आना होगा सिधा security में और यह पर देखाए देगा privacy and app encryption पहला आपको password वेकर create कर ले ना है उसके बाद आप किस भी application के उपर lock लगा सकते हो इसमें आप app को clone कर सकते हो आपको आना होगा सिधा settings में और यह पर apps में आना है app clone देखाए देगा आप app clone को support करता है यह पर आप single click में उसको आप clone कर सकते हो इसको मैं navigation button पर use कर रहा हो इसको अगर आप चाते हो तो full skin यह यूँकि JSUS में आप use कर सकते हो आपको आना होगा सिधा settings में और यह पर system में आना है system navigation देखाए देगा यह पर 3 button navigation है इस बटन को अगर आप चाते हो तो यह पर आप कास्टमेश कर सकते हो यहांसे आप जेस्टास नेविगिशन को स्लेट कर लीजे और जेस्टास में कभी अटकता नहीं है स्मूथली काम करता है भार्चल राम का फिचस भी मिलता है मेरे पास 8GB, 128GB फिरेंट है राम को बढ़ाने के लिए आपको आना होगा सिधा सेटिंग्स में और स्कॉल करके आपको आना होगा राम एन स्टोरे स्टेस में यहांपर राम में क्लिक करना है एक्स्टेंट राम दिखा देगा, इसको आन कर लीजे मेरे पास 8GB राम है स्टोरेस से 8GB एड हो जाएगा टोटल 16GB राम हो जाएगा आपके फोन में बहुत सारे प्री इंस्ट्ल एप है जिसको आप इजिली अनिस्ट्ल कर सकते हो लेकिन दो एप है होट एप्स और होट गेम्स करके इसको आप अनिस्ट्ल नहीं कर पाओगे इसको आपको डिसिबल करना है इसके लिए आप कोई भी एप के उपार तैब एन्ड होड करके रखना यहाप सेटिंग्स के आइकन दिखा दे रहे हैं और होट एप्स और होट गेम्स का जो अफसन है इसको आपको आप कर देना है ये दुनों एप गाइब हो जाएगा और आपका फोन पुरी की पुरी क्लीन होगा मेरा फोन आप है मैं तुरंत कैमेरा एप्लिकेशन को ओपिन कर सकता हूँ इसमें एक सॉटकार्ट मिलता है बॉलम का डाउन बटन को प्रेस एंड होल करने के बाद यहां पर कैमेरा तुरंत ओपिन हो जाता है यहां से आप फोटो क्लीक कर सकते हो और वीडियो को भी रेकोड कर सकते हो इसके लिए आपको आना होगा सिधा सेटिंग्स में और यहां पर स्कॉल करके सॉटकार्ड औन अक्सिसबिलिटी में आना होगा quick action देखाए देगा तो इसको आप on कर लीजिए और यहां से आप open camera को set कर लीजिए मैं phone को check कर रहा हूँ यहाँ पर flashlight तुरंथ open हो गया है इस option को on करने के लिए आपको आना है सिधा settings में और scroll करके shot card and accessibility में आना है और यहां smart motion देखा है देगा sick to turn on the flashlight इसको आप on कर लीजिए आप इतने जरुद से वीडियो देख रहे हो आपको एक bonus tips तो मिलना चाहिए आप देख सकते हो selfie camera का आसपास में एक yellow color का light है यह light hard time on रहता है कोई भी एक application को में open करता हूँ आप नहीं होता है और देखने में काफी प्यारा से लगता है इस light को आप आपके phone में भी on कर सकते हो इसके लिए कुछ tips को आपको follow करना है पहला जो tips है अब मेरा description को check करिए एक application का download link मिलेगा जिसका नाम है ring ring application बहुत ही छोटी mb का application है single click में download हो जाता है तो अब इसको download करके install कर लीजिए आगे का जो सारा process है मैं आपको बहुत आसन तरीके से समझा देता हो जब आप पहली बार इस application को open करोगे इसका home screen settings कुछ ऐसे देखाए देगा एक button रहता है इस button को on कर लेना है तो एक circle आजाएकर right side के तरह उस circle को इस controller के जरीए selfie camera का असपास में लेकर आना होगा circle अगर अच्छी तरीके से fit नहीं होता है तो उपर की तरफ जो बार है उसको up and down करके अब fit कर सकते हो इसके बद color में आना होगा यहांसे आप single color को slate कर लीजिए आपका जो favorite color है अब यहांब चूज कर सकते हैं यहांपर आना होगा यहांपर कुछ preset color रहता है यहांसे मैं yellow color को set करके okay पर click कर देता हूँ outer ring color में आना होगा और यहांसे भी preset color में आकर yellow color को set करके यहांपर okay पर click कर देता हूँ मेरा काम यहां पर खतम हो जाता है, यह light hard time on रहाएगा, जितना मरजी आप application को open करो, light off नहीं होता है, और देखने में काफी प्यारा से भी लगता है, तो क्या सुझ रहा है हो, जल्दी से जाओ, और description से ring ring application को download कर लो, इस पोन में skin shot लेने के लिए बहुत सब तरीका है, पहला जो तरीका है, भलम का down button और power button को same time में press करके, आप skin shot ले सकते हो, और सबसे आसान जो तरीका रहता है, आप three finger को down करके skin shot ले सकते हो, अगर आप चाते हो, डिस्पले का specified area का skin shot लेने के लिए, तो आपको आना होगा सि यहाँ पर आपको आना होगा है, इस capture में, यहाँ पर funny skin shot है, यहाँ से आपको lasso skin shot को slate कर लेना है, मैं draw कर रहा हो, आप यह पर देख सकते हो, इसके बात आपको save में click करना है, जितना area को मैंने draw किया था, उस skin shot हो गया है, इस सारी option को on करने के लिए आपको आना होगा सिध power menu नहीं आता है, तो power menu को on करने के लिए आपको आना होगा सिधा settings में, और यहाँ पर shortcut and accessibility में आना है, press and hold up power button देखा देगा, यहाँ पर press and hold up power button पर tap करना है, तो आप यह पर देख सकते हो, launch Google Assistant देखा है दे रहा है, तो इस option को आपको उपर में select कर लेना है, इसके बात जब power button को press and hold करोगे, तो यहाँ पर power menu खुल कर आ जाएगा, और आप phone को easily switch off कर सकते हो, इसमें 120Hz का refresh rate है, लेकिन यह default on नहीं रहता है, आपको आना होगा सिधा settings में, और यहाँ पर display and brightness में आना है, और यह पर देखा है देगा skin refresh rate, इसको आप 120Hz में select कर लेजिए, 120Hz में जब आ ऐसे features को अगर आप use करना चाहते हो, तो आपको आना होगा सिधा settings में, और यह पर देखा है देखा flash notification, incoming calls है, इसको आपको on कर लेना है, इसपून का display का size बढ़ा है, इसलिए इसमें one hand mode का features मिलता है, तो इस features को on करने के लिए आपको आना होगा सिधा settings में, और यह पर आप देखा है देगा, इसको on कर लेना है, तो इस option को on करने के बाद, जब आप right side में ऐसे swipe करोगे, तो यह phone one hand mode में open हो जाएगा, और आप phone को easily एक हाथ में use कर पाऊगे, इसमें emblem light effects मिलता है, आपको आना है सिधा settings में, dynamic effects में आना है, emblem light effects देखाए देखाए देगा, तो इसको आप custom time पर set भी कर सकते हो, तो इसको अगर आप चाते हो incoming calls के लिए, या notification के लिए set कर सकते हो, जब आपके phone में incoming call आएगा, इस light को कैसे on करना चाते हो, तो यहां से आप light effects को चूज कर सकते हो, तो same यहां पर notification पर भी light effects को यहां पर चेंज भी कर सकते हो, इसमें wifi twittering मिलता ह अब same time में wifi and hotspot को on कर सकते हो, अपका wifi disable नहीं होगा, अब आपका घर का wifi का password या office का wifi का password को ना share करके, इस device के ज़री के दूसरा कोई device को आप internet share कर पाओगे, spirit skin का features मिलता है, अब same time में दो app को use कर सकते हो, पहला आप को open कर लीजे, listen button पर tap करना है, app की icon में tap करना है, spirit skin देखाए देगा, तो पहला app को मैंने open कर लिया, और दूसरे app को अगर आप open करना चाहते हो, जैसे मैंने facebook को open कर लिया, तो यहां पर आप देख सकते हो, नीचे facebook करना होगा, यह phone OTG को support करता है, लेकिन OTG को connect करने से पहले कुछ settings को आपको on करना है, आपको आना है सिदा settings में, और यह आप ब्लूतुर राइन device में आना है, OTG देखाए दे रहा है, इस option को on कर लेना है, इसके बाद जब आप OTG को connect करोगे, आपका OTG support ले लेगा, इस phone की UI color देखा देगा दोस्तों, यहां से आप color को choose कर सकते हो, यहां पर तरह तरह का color मिलता है, इसमें easy touch का features मिलता है, जब मैं tap करता हूँ, यहां पर धेर सारी option खुल गया है, जैसे कि यहां पर आप सिंगल क्लिक में screenshot रिले सकते हो, ऐसे calculator open हो जाता है, skin recording बगरा, तो जो जो आप ज्यादा reuse करते हो, shortcut के लिए आप इंसेट करके सकते हो, आपको आना है settings में, और यहां पर shortcut and accessibility में आना है, easy test देखा देगा, इस option को आप on कर लीजे, और यहां से आप customize भी कर सकते हो, जब आपके phone में incoming call आता है, ringtone के सासाथ phone private करे, ऐसे features को on करना चाहते हो, तो आपक कुछ features जो Vibov V29E में देखने को मिलता है, मुझे पूरी उमीद है एक वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, अगर आपको एक वीडियो थोड़ी सी helpful लगाए, तो आप एक लाइक करके, चांग को सब्सक्काइब करके, हमारे साथ जूड़े रहिए, होसा के तो एक वीड दोस्त के साथ भी सेयर कर देना,